नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। Pension नई सूची वर्ष 2023-24 के अंतर्गत सरकार द्वारा जारी कर दी गई है। इन पेंशनर्स को मिला सात किस्त का पैसा। यदि आप भी सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्ध अवस्था या कुष्ठ अवस्था में से किसी एक Pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आपकी Pension बनी हुई है, Pension से संबंधित आज की यह जानकारी आपके लिए ही है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया जाएगा वर्ष 2023-24 के अंतर्गत जो नई Pension list जारी की गई है उस लिस्ट में किन Pension धारकों का नाम शामिल किया गया है और किन पेंशनर्स का नाम हमेशा के लिए हटा दिया गया है। संपूर्ण जानकारी आपको मिलने जा रही है। बाकायदा आपको लिस्ट दिखाई जाएगी और तरीका भी बताया जाएगा कि आप लिस्ट में घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से अपना नाम लिस्ट में कैसे देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम आपको लिस्ट ही दिखा देते हैं कि आपको लिस्ट में क्या-क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो लाभार्थियों की पेंशनर संख्या देखने को मिलेगी, जो एक हर एक Pension धारक की होती है। उसके बाद यहाँ पर पेंशनर्स का नाम हिंदी में आपको देखने को मिल जाएगा इस वाले कॉलम में यहाँ पर। उसके बाद Pension धारक का नाम इंग्लिश में देखने को मिलेगा यहाँ पर, फिर उनके पिताजी का नाम हिंदी में और पिताजी का नाम इंग्लिश में, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर पिता का नाम, माफ़ कीजिएगा, जो पता है, एड्रेस है, यहाँ पर लाभार्थियों का हिंदी में देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर जो आ, पता है, आपका एड्रेस है, वह पूरी डिटेल आपकी इंग्लिश में आपको देखने को मिल जाएगी। यानी कि यहाँ पर आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं और हिंदी में भी अपनी जानकारी, अपना लिस्ट में नाम देख सकते हैं। अब मान लीजिए आप कैसे पता करेंगे कि ये नाम हमारा ही है, लिस्ट में हमारा नाम है। तो मान लीजिए, देखिए यहाँ पर सपोज कीजिए, समझिए ध्यान से जो हम आपको समझाना चाह रहे हैं। मान लीजिए ये आपका नाम यहाँ पर है, ये आपके पिताजी का नाम है। आपको मालूम हो चुका है कि आपके पिताजी का क्या नाम है, इससे यहाँ पर आपको मालूम हो जाएगा कि ये हमारा ही नाम है। फिर यहाँ से आपको अपने गांव का नाम देख लेना, अपना एड्रेस देख लेना है, इससे यह क्लियर हो जाएगा कि यह आपका ही नाम है। तो यहाँ पर आपके सामने, नाम के सामने यहाँ पर ये आपके रजिस्ट्रेशन संख्या होती है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आपकी याद नहीं है तो आप किसी कॉपी में इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं, लिख सकते हैं। भविष्य में कभी भी यदि आवश्यकता होती है तो आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब देखिए लिस्ट काफ़ी लंबी है, तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करते लेना है।
इसी प्रकार से देखिए पूरी लिस्ट में यहाँ पर आपको अपना नाम देख लेना है, ऊपर नीचे कहीं पर भी आपका नाम हो सकता है। इस गांव में 47 यानी कि सैंतालीस Pension धारक थे, तो जो यहाँ पर हमने आपको दिखा दिए हैं। अब यहाँ पर देखिए तरीका हमने आपको बता दिया और कैसे आप चेक कर सकते हैं हमने आपको बता दिया। अब हम आपको बताते हैं कि स्टेप बाय स्टेप अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे आप लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। और यहाँ पर यह भी आपको बताया जाएगा पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी और सातवीं। इसमें यदि आप किसी भी किस्त का पैसा चेक कर सकते हैं, ये एक बहुत अच्छा तरीका है। तो चलिए हम आपको बताते हैं। अब जैसे हमने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया हुआ है, सबसे पहले आपको भी इसी प्रकार से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप जिस भी राज्य के निवासी हैं, हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, थोड़ा सा तरीका अलग है, तो यहाँ पर आपको देख लेना है या फिर आप हमें नीचे कमेंट करके भी बता सकते हैं। फिर हम आपके लिए आपके राज्य में कैसे Pension list देखा जाता है वह तरीका हम आपको बताएंगे, समझाएंगे, आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आएंगे। तो यहाँ पर देखिए हम सीधा सबसे पहले सर्च कर लेते हैं उत्तराखंड। अब जैसे हम यहाँ पर लिखेंगे उत्तराखंड, उत्तराखंड Pension पोर्टल, अब यहाँ पर हमने इसको लिखा और सर्च कर दिया है। सर्च होने के पश्चात आपको नीचे आना है, लिखा मिलेगा समाज कल्याण विभाग उत्तराखंड, इस पर ही आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब जैसे हमने क्लिक किया हमारे सामने कुछ इस प्रकार से अगला पेज ओपन हो चुका है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री, यहाँ पर उनकी आप फोटो देख रहे हैं। समाज देखिए, सामाजिक सुरक्षा राज्य पोर्टल, समाज कल्याण विभाग उत्तराखंड। इस समय हम उत्तराखंड के Pension पोर्टल पर आपको लेकर आ चुके हैं। अब यहाँ पर आने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा है बैंक हेतु, इस पर आपको क्लिक करना है बैंक हेतु वाले पर ही। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार के सामने आपका इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए क्लिक करना है यहाँ पर पहले वाले पॉइंट पर। अब जब आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक होने के बाद यहाँ पर इसमें बताया गया है old age pension, disability pension, widow pension, यानी कि वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या दिव्यांग, विधवा महिला या तलाकशुदा महिला, जिस भी आप Pension का लाभ ले रहे हैं आपको उस पर क्लिक करना है। हम यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझाने के लिए किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। अब जैसे हमने चुनाव किया, देखिए डिसेबिलिटी यहाँ पर Pension लिखकर आ चुका है। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर किसी एक ज़िले का आपको चुनाव करना है, आपको चुनाव करना है आप जिस ज़िले के निवासी हैं, जो आपका ज़िला है। हम यहाँ पर किसी एक ज़िले का चुनाव कर लेते हैं। तो जैसे हमने ज़िले का भी चुनाव किया, अब यहाँ पर बोल रहे हैं कि यहाँ पर आप अपने वित्तीय वर्ष का चुनाव कीजिएगा। अब देखिए हम यहाँ पर जो लेटेस्ट वर्ष है, ईयर है, हम उसका चुनाव कर लेते हैं। लेटेस्ट है 2023-24। अब यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं 2023-24 पर ही।
अब देखिए क्लिक हमने किया, अब यहाँ पर किस्त यानी कि इंस्टॉलमेंट पूछ रहा है कि आप कौन सी इंस्टॉलमेंट देखना चाहते हैं। तो चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी। अब यहाँ पर सबसे ऊपर देखेगा तो सातवीं। अब इसमें से जिस भी किस्त का पैसा आप देखना चाहते हैं आपको मिला है नहीं, यदि आप देखना चाहते हैं पांचवी किस्त का तो आप यहाँ पर क्लिक करके आप लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। यहाँ पर यदि लिस्ट में आपका नाम शामिल है तो आपको कंफर्म हो जाएगा कि पांचवी किस्त का पैसा हमें मिल चुका है। अब यदि देखिए अब तक इस राज्य सरकार द्वारा सात किस्त ट्रांसफ़र की गई है। अब यदि सातवीं किस्त आपको मिली है या फिर नहीं मिली, ये आप कैसे पता करेंगे? तो देखिए हम इसके सामने क्लिक यहाँ पर कर लेते हैं, सातवीं किस्त का चुनाव कर लेते हैं। अब जैसे हमने चुनाव किया, चुनाव हमने कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए सिक्योरिटी के लिए ये कैप्चा कोड यहाँ पर दिया गया है। सेम एज इट इज़ ही आपको इस कैप्चा कोड को यहाँ पर नीचे भर लेना है, फिल कर लेना है। तो चलिए हम इसको भर लेते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, हम इसको डाल देते हैं अच्छे से, आपको ध्यानपूर्वक इसको भरना है। तो जैसे ये पूरा हो जाता है तो आपको यहाँ पर देखिए जैसे हमने इसको भर दिया है, इसी प्रकार से आपको भी ये फुलफिल कर लेना है। अब यहाँ पर लास्ट में लिखा है रिपोर्ट जारी करें, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए क्लिक हमने किया और हमारे सामने देखिए यहाँ पर ओपन हुआ है। देखिए यहाँ पर हमारे सामने इस प्रकार से लिस्ट ओपन हो चुकी है, जो कि एक बैंक की लिस्ट है। अब यहाँ पर पेंशनर्स हैं, यहाँ पर धनराशि दी गई है। अब यहाँ पर हम आपको समझाते हैं कि एक लाभार्थी को पंद्रह सौ रुपये Pension के दिए गए हैं, यानी कि एक हज़ार पाँच सौ रुपये हर महीने लाभार्थियों बैंक खाते में सरकार Pension का पैसा ट्रांसफ़र कर रही है। इस राज्य में हर महीने लाभार्थियों को Pension का पैसा दिया जा रहा है। अब किस प्रकार से आप समझेंगे, देखिए इस एच डी एफ सी बैंक में दो Pension धारक का खाता है। अब दो का है, दो को मिले हैं तीन हज़ार रुपये। तो यहाँ पर यदि आप डिवाइड करेंगे तीन हज़ार रुपये को दो से, तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा एक हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है ना। यानी कि कहने का तात्पर्य है कि हर एक लाभार्थियों को पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपये दिए जा रहे हैं इस राज्य के लाभार्थियों को। अब यहाँ पर हम किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं। आपको उस पर क्लिक करना है जिस बैंक में आपकी Pension आती है। मान लीजिए आपकी Pension यहाँ पर आ रही है स्टेट बैंक में। अब देखिए यहाँ पर यह है स्टेट बैंक, इस बैंक में आपका खाता है, तो हम सीधा स्टेट बैंक पर क्लिक कर लेते हैं, यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर। तो जैसे हमने इस पर क्लिक किया, हमारे सामने इस प्रकार से अगला पेज ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए आपको ब्रांच देख लेनी है कि कौन सी ब्रांच है, ब्रांच देख लेनी है, बागेश्वर ब्रांच। देखिए इस प्रकार से आपको चेक करना है। अब नीचे आपको आना है, मान लीजिए ये आपकी ब्रांच है, यहाँ पर हम इस पर क्लिक कर लेते हैं।
क्लिक हमने किया और हमारे सामने देखिए अगला पेज ओपन हो चुका है और लिस्ट भी हमारे सामने ओपन हो चुकी है। इतना आपको देख लिया है, समझ आ चुका है। अब यहाँ पर हम स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। अब जैसे हमने स्क्रॉल डाउन किया, स्क्रॉल डाउन होने के बाद जैसे हमने आपको समझाया था, पेंशनर संख्या है, Pension धारक का नाम है हिंदी में, Pension धारक का नाम है इंग्लिश में, पिताजी का नाम है हिंदी में, पिताजी का नाम है इंग्लिश में, यानी कि हिंदी इंग्लिश में दोनों दिया गया है। यहाँ पर आ, आपका एड्रेस देखने को मिल जाएगा। इसी प्रकार से लिस्ट में आपको देख लेना है। जिन लाभार्थियों को यहाँ पर पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं किस्त मिल चुकी है तो यहाँ पर लिस्ट में आपका नाम देखने को मिल जाएगा। यदि मान लीजिए आपको इनमें से कोई भी एक किस्त नहीं मिली तो आपको यहाँ पर लिस्ट में आपका नाम शामिल नहीं होगा। मान लीजिए यदि आपको पांचवी किस्त नहीं मिली तो आपकी पांचवी किस्त की लिस्ट में नाम देखने को नहीं मिलेगा। यदि आपको सातवीं किस्त मिल चुकी है तो सातवीं किस्त में आपका नाम आपको देखने को मिल जाएगा। तो जितने भी उत्तराखंड राज्य के अधीन आने वाले दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा Pension धारक है, इसी प्रकार से स्टेप बाय स्टेप लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। देखिए, यदि आप किसी और अन्य राज्य के Pension धारक है, आपको भी लिस्ट में अपना नाम देखना है लेकिन तरीका मालूम नहीं है, तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। जो भी आपके मन में सवाल है आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।